सरकार को काम तो सुरक्षा देने का होता है, रोजगार देने का होता है, सरकार का काम तो फिंडस्ट्री जगाने का होता है, सड़के बनाने का होता है, स्वास्त पे काम करने का होता है, साथ साल में एक मंदिर पे पुरे देश की जंतर होता है ये जैसे नारे लगेने अलक्संता पहले कि हम देश ने भीकने देगे और चोगिदार चोड नहीं हो सकता ये तो साबित हो गया जिसको देश सुंपया वो देश को पेचने का काम पर रहा है सामसंस आए बेचने पुरा पुरा सेल को लगा दिया पुरा देश यह सारे इशू हैं आपको उठाने हैं यह एक जन्द करांती हैं यह खाली किसाने का माम लादी है यह सारे इशू रहेंगे सभी किसानों नोजमान साथियों सभी पुलिस परसासन के लोग और यहां पे जो आयोजक करने वाली कमेट्री नोटी सहाथ तंसेर सिंग चांगी जी गुर्विंदर सिंग गोपी गुर्जीत सिंग नंबरदाग चरंजीत सिंग जस्विंदर सिंग हरफीत सिंग गुर्विंदर सिंग तपिंदर सिंग जी चरंजीत सिंग गिल दलजीत सिंग जी और शामलाल सर्मा यहाँ पूरी नोजवान साथी है और यहाँ पहाड से ओपर से जो लोग यहाँ पर आए उन सबका धन्यवाद है और यहाँ से जो सुर्वारत हम करते हैं गुरुद्वारा पोटा शाव जहां पर गुरु गोविन सिंग ने गरंत इकटे करे उन पर चर्चाय हुई और लेकरी लिखी गई कहीं साल में यहां पर रही और जो सबसे बड़ा महत्यु यम्ना जी का आप जब भी देखोगे तो यम्ना यहां स शान्त होके चलती है बड़ा फांट और बहुत शान्त होके आवाज नहीं करती जब पूरा पानी आता है जब भी वह आवाज नहीं करती तो ऐसा तिर्थ अस्थन पर आज सो भार्गे हैं कि हम यहां पर आज आए दो जाल दो के तीन की आसपास की बात है कि टिकेट साब भ मोटा शाब की धर्ती पर हुआ है कि मुद्दा है कि पूरे देश का जो इसु चला हुआ है जिसके लिए सब किसान इखटा हुआ है वो तीन कानून जो पूरे देश के किसानों को बरबाद करेंगे वो कानून जो किसानों के पक्स में बनने चाहिए थे वो देश में नहीं बने MSP देश में लागू नहीं हुआ जब सुरू सुरू में बात चीत उमसा हुँ ना कहा जी MSP तो इसमें ही नहीं तो यही तो रास्ता था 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 कि MSP ना दे के MSP पे कानून नहीं है सस्ते में फस्तों के रूटने का टेंडर मनाया गया देश में गोदाम पहले बने और कानून बाद माई इसका मतलब है कि व्यापाली की पहुंच परदार मंत्री के कारियलर तक है जो पड़ी कंपनियाई देश में किसी पार्टी का राज नहीं है यह वीजयपी वाले गलत फहमी निकाल दे कि हमारी सरकार ए इनके तो नेता भी अंदर हाूस महरेष्ट है इनकी सरकार होती तो यह ज़रूर बात करते जब जब भी देश में किसी पार्टी की सरकार हुई तो उसने बात करी किसा नुक्त से अंग्रेज भी देश में रहें अगर कोई सुभा तो अंग्रेज भी बातचीत करते थे उनकी समझ माता था तो उसका हल निकालते थे यह तो उससे भी खतर नाख है यह हैं जैसे देश में राजा पढ़ता थी ऐहां है जिस राजा के दिकार होगा जिस राजा開ष के छेत्र में अनाज जितना होगा वो उतना ही बड़ा बंसाली वह गांग यह सो डेढो दोस्सू साल पहली जो deeper on वे इसी सरकार में शुरू करी है अब अराज पे अधिकार और वो अराज का अधिकार जो आप बड़ी-बड़ी कंपणियों को आप देखोगे कि एक शी यह जितनी भी फूड चैन में कंपणिया हैं मेंक्डोनर्स जब इनका शाम को क्लोजिक होता है इनका भोजन बचता है तो अगले दिन फ्रेस भोजन इनका मिलता है वह सबनकाता है तो दूसरा ही भोजन इनका यहां पर मिलागा आपको लोग समयते हैं कि बहुत बढ़िया लोग हैं अगले दिन नया फ्रेस भोजन देते हैं लेकिन आप इनसे जरूर पूझने की कोशिश करना कि आपका बचावया भोजन कहां पर जाता है वे बचावया भोजन अपने नोकर को भी नहीं देते जो वहां पर करमचारी काम करता अगर गुलाब जामुन का चार्क गुलाब जामुन एक दब्बे में हैं और दो गहक न मांग ली और दोस्मसर बचगी तो वह बचा हुए अगले दिन पर दो देजें नहीं वह लेकिन वह अपने कलमचारी को भी नहीं देंगे वो डश्टबीन में डालते हैं कैमरे के साम कि लिए तो यह जो भोजंद पर अधिकार का जो सवाल आया है कि यह जो कंपणियां बड़ी-बड़ी कंपणियां जो हारी है कि इनका एक सर्वे हुया और सर्वे हुया यह कि महिलाएं सोने का इस्तेमाल एक साल में 17 वार करती है उसके वाद में लोकप में अपने घर में लगती हैं तो भूख एक साल में साथ सो बार लगती है तो ने कहा है भूख पर व्यापार करेंगे अनाज को गोदा में बंद करेंगे रोटी को तिजोरी की बस्तू बनाएंगे और भूख के अधार पर देश में कीमते तेह करेंगे यह भी आपार नहीं चलने का लड़ाई लड़ाय है अब जो लड़ाई लडने वाला है यह जो आम आद्मी है जो आम भोगता है जो आम कंझुमर है यह किसान तो उसके लड़ाई लड़ाय है जैसे हिमाचा लमाएं तो सेव की हम अगर बात करें यहां पे 10 लाख किसान परिवार है 6 लाख किसान परिवार यहां पे बागानी का काम करता है यहां पे पूरा अधिकार जो सेव के जो बागान है वो अडानी के पास में है जब यहां का पूरा व्यापार खतम करा गया तो अडाणी ने थोड़े से ज़ादे पैसे दिये यहां के किसान को उसने मंडिया यहां का व्यापार खतम करा और जब तीन साल ज्यादा पैसे उनको दिये यहां का पुरा व्यापार इक सिस्टम तुटा उसके बाद में मनवान ने रेट पे अपने सेव खरिदता है और आज डेट सो रुपया किलो उसी का भाव है आम कंजूमर को भी भारता ह है और आम किसान को भी मारता है इसी तरह से यह दूसरी जो बड़ी कंपनी यह जो 26 जो ख्षेत्र है जो बड़ी-बड़ी सलस्ताइं है वो टेलीफोन की हो वो पेट्रोलियम हो वो हवाई अट्डे हो वो रेलवेज हो वो बैंकींग हो वे सारे के सारे बिक्डे का काम करा जा रहा है ये देश में कोई सरकार नहीं देश में सरकार के नाम पर लुटे रहे हैं इनको भगाना पड़ेगा ये नुटे रहे हैं भगाना पड़ेगा इनको ये और दो-तीन साल में पूरे देश को बेचेंगे जगे जगे बोड लगेंगे सेल फोर इंडिया सेल पोर हिमाचल यह बोड लगने यह सब जगे संस्थाइए इक नहीं बनाई गला, सब बेचले का काम कर जारा गुजरात में गए दो दिन गुजरात में गुजरात स्टेट में किसी पालिटी की सरकार नहीं वहाँ पे पुलिस की सरकार पुलिस ही वाँ की अगुमत चाहती है अगर अगरा यहाल गुजरात के हैं जब सावर्वति आसरम गए उसके बराबर में एक स्टेडियम है स्टेडियम था सरदार बन्रम भाई पतेल के नाम से स्टेडियम का नाम बदन दिया गया गुजरात के अंदर मोधी स्टेडियम उनके बाद में उसके गाउं गई हम सरदार जी गए बाग डोल ली गए जहां से उनने आंदरन की सुरुआत करी हमने दो दिन में दोन्यों जो महाँ पर उस्ते उनके वहाँ पर गई वहाँ के किसार उसे मिले वहाँ के गाउं के लोग उसे मिले लेकिन किसी की हिम्बत यह नहीं थी कि हमारा हाथ उठाकर समर्दन करते हैं वह सिर्प ऐसे आथ बाज़ के बात सुनते थे एक आतन का अगर देखना है तो गुजरात मजा करते हैं यहां पर उत्राखंड में हम गए रुदरपुर में पंचात हुई माँ उस पंचात हुए तभी मोदी आये होंगी उस मैदान का नाम रख दिया मोदी मैदान जब वहाँ पंचात हुई तो उससे जादे भीड इन किसानों की गई वहाँ इन किसान उन्हेरे नाम बदर कर रख्या के जिसकी जाज़े भीड मैदान उसके नाम तो उन्हेरे नाम रख्या किसान मैदान ये भी जो हिमाचर यहां पाई ये शांत शेत्र है बहुत पीसफुल ली लोग यहां पे रहते हैं बहुत पड़े रिखे लोग यहां पे हैं कि यहां की बहुत सी पोलिसी हमने बराबर का यह आपका इस्टेट है उत्राखंड हमने कहा कि कुछ पोलिसी भाकी उत्राखंड में भी ले आओ उत्राखंड के अधिकारी यहां पे भेज़े कुछ पोलिसी में लेके गए साथ साल पहले और सर्वेकरों के यहां का जो उत्थान है यहां के जो आदमी है यह पड़े लिके हैं यह जुकेट है उत्राखंड का क्यों नहीं है दुनु हिल स्टेट है उस अच्छाई भी है यहां के लोगों की लेकिन उनको भी दवाने का काम करा जा रहा जो यहां का किसान है उसको प्रेसर में लेने का काम करा जा रहा हमने कुछ पोलिसी जो हिल स्टेट की जो पोलिसी है वो पोलिसी देने की काम करी और ये पूरे देश में देने का काम करा है जो भारस सरकार से आंदोलन चल रहा हो तो चल रहा है लेकिन जिसी स्टेट मज़ते हैं उसे स्टेट के वी पोलिशी में कैसे उसमस्थ हुदार हो सकता है उसमें भी बात कर जाती है जब तक यहां पsur विलेज टूरिजम पॉलिसी में बढ़ोत में नहीं नहीं होगी तो पहड के किसान को वहां के गाउं में रहने वाले लोगों को लाब नहीं मिला वो विलेज टूरिजम पॉलिसी पूरे देस में लागू हो यहां के किसान को ट्रांस्पोर्ट सबसीडी मिले जैसे चिन्नी की सुगर फैक्ट्रियों को बंदर गाहत तक ट्रांस्पोर्ट सबसीडी समय समय पर देते हैं उसी तरह से पहाड के किसान को भी उसके खेट से मंडितक की विवस्ता सरकार करें उससे यहां के किसान को लाब होगा यहां की कई सो करोड रुपया की फसले बरबाद होती है जंगली जानवरों से सरकार यह तो उसका मुआउजा दे यह कमपनी उसका मुआउजा दे यह जंगली जानवरों का इलाज करें उनका यह सरकार उसे यहां पर भी डिवार्ड है और यहां के लोग उसे भी है कि जो कमेटिया है आप पहाड तक जाओ यहां पर तीन कलाइमेंट जोन है उन जोन में आप काम करें यहां की जो जो फसले हैं उस पर आप काम करें यहां के लोगों के पीछ में जाएं ये कमेटियां काम करें और पहाड के जो लोग हैं उनको साथ में जोडने का काम करें यहां की कमेटियों की जुम्मेदारी हैं कि दुन्हों स्टेट को आप जोडने का काम करें क्योंकि दुन्हों का क्लाइमेट जोन एक है यहाँ पर अगले महिने इस महिने के लाश्ट में होर मिटिंग यहाँ पर उत्राखंड और हिमाचल में रख है जो सईयुक्त मोर्चे के लोग है जब जब आप उलाओगे तो यह लोग आएंगे पाढ़ के लोगों को भी जोरत है कि दिल्ली के अंदोलन में सरीक हो यहाँ पर कोई दिक्कत होगी तो उससर निम्टा जाएगा पुलिस परसासन आपको परमिसन नहीं देगा आप कैसे यह ध्यान कर ले कि आप जो भी किसान संगठन की मिटिंग करोगे परसासन को इंडिगेट करोगे कि हम वासफे मिटिंग करेंगे आप कागज लेकए पिछब अपको फर भी सरकार की काईडलरी है अगर वे आपको बॉडलों पर ओपने का क्या काम करते हैं तो हमारी सकसरक्फूल होगी हम पोर्णनूप से सांती पूंद तरीके से अपनी मीटिंग करते हैं बहुत प्रेसर में रहते हैं यहां के पुलिस फोर्स के लोग भी इनकी सेल्री आग दर देखोगे हमारे परिवार के बीच से यह बच्चे जाते हैं सारे एक टीचर से आध्ये सेल्री इनकी होती है काम इनसे 24 गंटे लिया जाता है इनकी डूटी अगा यह कुछ काम करेंगे तो डूटी यहां से अटाक है पहाड के जो चाइना का वोडर है वहाँ पर लगाएगे पुलिस में लेकिन जब इनके क्वार्टर बनने की बात आएगी तो कभी आपने इनका क्वार्टर नहीं देख्या होगा यह अपने माबापको भी अपने क्वार्टर में ले जाने वाल दे जाते पुलिस वाले सर्माते हैं दो चार पाई उसमा नहीं आ सकती है हमने बारत सरकार को लिख्या यह करीब पांच-छे साल से लिख रहे हैं फोर्सिस के लिए इनका क्वार्टर बड़ा बनाओ आप इनसे डूटी 24 गंटे लेते हो इनकी सेलरिया बड़ाओ इनके वर्दी के जो पैसा मिलता है वो बता बड़ाओ यह आवाज नहीं उठा सकते फोर्स के लोग तो इनको दबाने का काम करा जा रहा है 2004 के बाद में पैसन खताम कर दी गई सबी करम चाहिजोगी लेकिन MP और MLO की पैसन रहेगी देश के परदान मंत्री जी जैसे आपने गैस के सलंडर से सबसीड़ी वापसी की बात आम जिनता से करी एक बार MP और MLO से भी कर लो बहुत लोग छोड़ना चाहते हैं आप अपील कर लो कौन-कौन छोड़ने में ये देश में अबनी चलने वाला MP और MLO को चर-चर पैसन मिलेगी और सरकारी करमचारियों को एक भी पैसन नहीं मिलेगी या तो उनकी भी खतम होगी और या उनको भी मिलेगी ये सारे इशू हैं आपको उठाने हैं ये ये एक जन्द करांती है ये खाली किसानी का मामदानी है ये सारे इशू रहेंगे ये जैसे नारे लगेने हैं लक्सन से पहले कि हम देश निभी कने देंगे और चोगिदार चोड नहीं हो सकता ये तो साबित हो गया जिसको देश सुम्पया वो देश को बेचने का काम कर रहा है सामसंस थाए बेचने पुरा का पूरा सेल पर लगा दिया पूरा देश नोजवन्यू से भता के वोट ले लिया सरकार के काम मंदिर बनाने के नहीं होते है सरकार को काम तो सुरक्षाैंगा है रोजगार देने का होता है सरकार का काम तो फ विकास के नाम पर सरकार काम करें मंदिर तो गाओं गाओं में गाओं के लोग उना बनावें और गाओं में सिवाल ले मंदिर गुर्दवारे बस्जिदे हैं आप उस पर कंट्रोल करो लेकिन विकास का काम आपने छोड़ दिया ये नहीं चलगा देश की जंदा ये बूजती है ये विकास कब होगा हमारे फसलों के भाव कम मिलेंगे आलू का रेट नहीं महींने पहले आलू का रेट आज से सत्तर दिन पहले 40 रुपया किलो आज अब किसान की फसल आगी 22-23 रुपया किलो पुरा टेमाटर का किसान बर्बाद बाज लेकर सारी फसलों का किसान बर्बाद MSP पर अगर कानून बन जाएगा तो MSP से निच्छे पर कोई खरीद नहीं करेगा ये कानून चाहिए तीन जो कानून बने ये वापसी चाहिए जो दूद का एक एगरिमेंट विदेशू से होने जा रहा है दूद का किसान बर्बाद होगा उससे पुरा पसुधन हमारा खतम होगा अमूल जैसी कंपनियों ने 17 रुपे का डिमांड करी है कि अगर पहार से दूद का एगरिमेंट होगा तो 17 रुपे हमको पर केजी पर लिटर हमको बोनस चाहिए उस पर जब हमारी अमूल की डेरिया बच सकती है सीड भी लाव रहा है बीच कानून पुलिस के थाने जाएंगे आद दमसूद में दिवार किचेगी पहला मैदा ही थाने बने बिचली के थाने बने अब बीच के थाने बनेंगे बीच पुलिस बनेगी किस किसान में अपने खेत में क्या बोया है उस पर निग्रानी रखी जाएगी अगर दोक्के से किसी ने किसी से दुस्मनी निकाल ली है किसी कमपनी का बीच किसी के खेट में बगात एक किलो जब वो जमद उसके उपकर मुकतमा दरज होगा बुलिस किसान को भर खेचू-खेचू फिरेगी किसान कहेगा मेरे पास मुत है रसीद है मैं तरह इस कमपनी का भीज वोया उसने कहा था कि पॉलूशन की नाम पर जेल होगी कोई सोच सकता था कि दस साल पुराना टेक्टर आप नहीं चला सकते एंसियार में ये कानून है कि दस साल पुराना टेक्टर डिजाल इंजन कोई भी किसान नहीं चला सकता आपके हाँ पें पंदरा साल है अभी एंजिटी का दारा और बढ़ रहा है हर सहर में इस तरह की पॉलिसी आएगी कि सहर से सो किलोमेटर के दूरी पे कोई भी दस साल पुराना बहार नहीं चलेगा ये पॉलिसी भी आएगी ये पूरी पॉलिसी है कि किसानों की जमीन चिन्द जाए गुजरा जैसे स्टेट में रिलाइंज को साथ गाओं की जमीन दी जो आंग की खेती करता था किसान मापांग के भगिचे लगाए गई रिलाइंज के द्वारा और वे सुप्रीम कोर्ट तब उनको हराया गया एककी जज पहले बेंच में भी आया दूसरी में भी आया तीसरी बेंच में भी आया जो डिशनी से विश्वार सुटफ़ा जाता है इंदुस्तान का इनकी जाच होगी जिनको राज्यसवा मिली इनने दो तो तिन तिन साल क्या-क्या फैसले करें हैं देश में ये वही है राज्यसवा का एक पट्टा दिखा जाता है जितने भी नेता इस तरह के बढ़ते हैं जब सरकारी ओदे पर रहते हैं उनसे या तो सपत पत लो कि कभी भी मैं पॉल्टिकल पाल्टी राज्यसवार उसमें नहीं जाओंगा नहीं तो उनके पांच साल की कार्यकाल की जाच हो उनने क्या-क्या फैसले करें हैं ये आदे जेल में पाएंगे आपको जेल में क्योंकि एक पट्टा दिखा जाता है कि दो साल बाद में तीन साल बाद में राज्यसवाएं उनसे फैसले गरत करवाई जाते हैं यह सब लोग है वही आएगी यह जनकरांती है आप तयार हो यह लड़ाई यह धरने परदसन लंबे चलेंगे जो दिल्ली के अभी अंदोलन है सरकार जब बात करना चाहा हम बात करें हमसे सहयुक तुमोर्चा बातचीत करेगा लेकिन हमने अंदोलन की तयारी भी कर ले जब पहले फैस का अंदोलन है नॉमबर और दिसंबर तक चलाएंगे और नॉमबर दिसंबर के बाद में बढ़ाने की दौरत होगी तो फिर बढ़ाएंगे अंदोलन को गरवापसी नहीं जाएंगे यह कोरोना आजाओ यह कोरोना के नाम पर खेल करना चाहते हैं मंगल का चुनाव हो जाएगा कोरोना आजाएगा यह कोरोना का बाप भी आजाएगा यह धरने खतम नहीं होंगे इन आंदोलन को साहीन बाग मत समझे ना आपने साहीन बाग खतम करा होगा यह धरने खतम नहीं होंगे कोरोना की गाइडलाइन को फालो करेंगे धरने खतम नहीं होंगे अपने घर नहीं जाएंगे आप लोकडाउन लगाओ, आप पूरे देश में कर्फ्यू लगाओ, पूरे रास्ते बंद करो, हम अपने धर्णू पर रहेंगे, वहाँ नहीं छोड़ेंगे ये गलब फ्रेम्याव है, टेक्टर अपने तयारा को तीन चीज से ही देश जितनेगा चाइना के बोडर पे हमारे फोज के लोग रहेंगे टेक्टर लेका है, घेत में किसान रहेगा टेक्टर लेका है, और नोजवान रहेगा ट्यूटर लेका है ट्रिपल टी सही देश का वला होगा अपने टेक्टर पे बड़े-बड़े बंपर लगवा कर रखो कहीं पे भी मोर्चे तोड़ने पड़ सकते है ये मोर्चे ट्विटर और टेक्टर से तुटेंगे और जवान सा रद पे टेंक से तोड़ेगा एक ही चीज़ है सारे के सारे सबका कटाई में जो रहे इन चीज़ों को आप ध्यान रखो सब और दिल्ली के आंदोलन पे भी फसर कट जाएगी गर्मी रहेगी अब पाड छोड़के निच्चा आना पड़ेगा गर्मी में बहुत ठीक लगता है पाड हमको भी लगता है हमको भी पांदर्स दिन रहना चीज़े था यहाँ लेकिन नहीं दोजार इक्टिस का जो साल है यह आंदोलन का साल है अगर दोजार इक्टिस आपने आंदोलन ठीक कर लिए तो आने वाले टाइम पर आपकी जमीनों की तरफ कोई नहीं देख सकता नहीं तो आपकी जमीन नहीं बचनी आने वाले टाइम पर आपकी जमीन नहीं जाएगी जैसे ब्राजील का हाल है ब्राजील में 80% जमीन महाँ पे 280 लोगों पे हैं जितना बड़ा हिमाचल परदेश एक आधी पर इतनी जमीन है तो गलब फेह मैंना हो ये कमपणियों के लोग है उसमाँ कितनी भी जमीन खरीद सकता है तो ये जमीन बचानी है तो आंदोलन करना पड़ेगा रोजगार को आपको इस ये जमीन से तलास करना पड़ेगा और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ को जो प्रेश के लोग हैं वे कभी-कभी दिखादते हैं कभी-कभी नहीं दिखाते हैं उनको भी आजाद करवाना है प्रेश के उपर भी कलम और कैमरे पर बंदूप का पहर है यहां पर भी आये कुछ आज दिल्ली से प्रेश वाले लोग अपनी अडेंटी छुपा कर अख लेना अगर यह पता चलिगा कि दिल्ली की प्रेश यहां पर आई तो आपके खिलाब भी कारवाई हो सकती है धन्यवाद हैं लोग का कि जो महां से आके और यहां पर हो तो यह प्रेसर खतम करवाना है देश से कहीं लोग को मुख्त करवाना है गुजरात के किसानों को मुख्ति अभियान चलेगा देश के बीजेपी के जो नेता अंदर कैद में बंद हैं उनको छुटवाना पड़ेगा कुछ तो छोड़ जोड़ आगे बीजेपी छोड़ है हाउस एरेश ठेवे क्योंकि उनकी सरकार ही नहीं तो यह अभियान चलेगा प्रेश मुक्ति अभियान भी देश में चलाना पुड़ेगा तो यह अभियान सारे चलेगे जो यहां पे बंदारेज लगाएं जो लंगर लगाएं उनका भी धन्यवाद जो खालसा एड़ न प्रबंद्ध जो कमेटी है उसका धन्यवाद सब लोग जो यहां पाएं उनका धन्यवाद मेरी माता है बहने भी आपाएं बच्चे हापाएं पुलिस पर फोर्स के लोग हैं उनका धन्यवाद कि आप सांती पूंड तरीके से आप यहां पर काम कर तो बड़ा पीसफुल यह हिमाचल छेत रहे हैं हम इसकी मिसाल देते हैं पूरे हिंदुस्तान और पूरी दुनिया में यह ऐसा पीसफुल छेत रहे हैं लेकिन जमिन्नों पर जो कब जे बाहर की कमपनी करने आ रही है उनसे बचाओ यह आपका इसी के साथ में धन्यवाद जै हिन जै भारत जै प पूरे सब्सक्राइब करो पैल आइकन के क्लिक करो